ओम शांति। 18 अगस्त 2021 की साकार मुरली से Homework. आज बाबा को सतगुरु के संबंध से याद करेंगे। आज हमारे सतगुरु हमें उपराम भव का वरदान दे रहे हैं, तो आज सारा दिन आज अभ्यास करेंगे। मैं आत्मा इस शरीर में मेहमान हूँ। इस अभ्यास से शरीर से निर्मोही बनते जाएंगे और वस्तुओं के आकर्षण से मुक्त होते जाएंगे। देह के संबंधों से अपनापन मिटता जाएगा, तो ये स्थिति हमारी ऊंच स्थिति बनाती जाएगी। तो हमें आज उपराम रहकर प्रवृत्ति में रहना है, तो सतगुरु के वरदान को स्मृति में रखना है। Aaj ki murli में बाबा ने कहा कि तुम्हें इस संगम पर बाप की याद से स्व का कल्याण करना है। तो स्व का कल्याण किसे कहते हैं, इसके लिए बाबा ने कुछ बातों पर अटेंशन दिल, दिलवाया। तो आज इन बातों का चार्ट रखेंगे। एक दूसरे के साथ आत्मिक दृष्टि से रह करके बात करेंगे। झरमुई झगमुई नहीं करेंगे, पर चिंतन नहीं करेंगे। किसी के साथ फैमिलियरिटी अर्थात नाम रूप में नहीं फंसेंगे और अपने आप को देह अभिमान से मुक्त रखेंगे। तब ही हम स्व का कल्याण कर सके, कर सकते हैं। स्व का कल्याण करने के लिए बाप की याद, इस फरमान को पालन करेंगे। तो आज बाबा ने कहा कि बाबा को याद करके बुद्धि को स्वच्छ सोने जैसा बनाना है। योग बल से ही कर्म इंद्रियों को शांत और शीतल बनाना है। जैसे जैसे हम बाबा को याद करेंगे तो मन शांत रहेगा और कर्म इंद्रियां शीतल होती जाएंगी, अर्थात देह अभिमान से मुक्त होते जाएंगे। इसलिए गायन है, योगी वही जिसने अहंकार को मारा हो। तो जैसे बाबा को याद करेंगे तो हम अपनी कर्म इंद्रियों पर जीत पा लेंगे। ये भी याद रखेंगे कि आज हमने, आज जितना भी हमने ज्ञान जीवन में धारण किया, इस ज्ञान की धारणा से इस दुनिया से हमने अपना लंगर उठा लिया है, अर्थात जीते जी मर गए हैं। अगर हम इन बातों को ध्यान में रखते हैं तब ही हमारे कर्म श्रेष्ठ हो सकते हैं और हम श्रेष्ठाचारी दुनिया के मालिक बन सकते हैं। तो Aaj ki murli में बाबा ने ये भी कहा कि स्वदर्शन चक्र फिराते रहो।
ये सारी बातें ही स्व के कल्याण के निमित्त है। स्वदर्शन चक्कर फिराते रहेंगे तब ही अंतमति स्वगति होगी, क्योंकि अंतिम समय वही याद आता है जो कर्म, जो चिंतन हमने अपने पूरे जीवन में किया होता है। केवल अंतिम समय अगर भगवान को याद करेंगे तो भगवान की याद नहीं आएगी। तो अंतमति स्वगति हमारे संस्कारों के अकॉर्डिंगली और बाप की याद से श्रेष्ठ कर्मों के अकॉर्डिंगली होगी। इसलिए अभी हमने स्वयं का कल्याण करना है तो अपने कर्मों पर और बाप की याद पर विशेष अटेंशन देना है। तो इन बातों को Aaj ki Murli se हम धारणा में लेंगे। ओम शांति।